Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ Ruchika और स्वागत है आपका Ruchika's makeover में। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें, इसी कामना के साथ आज मैं अपने साथ आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आई हूँ। ये वीडियो है डिफरेंट टाइप्स ऑफ combs का। अगर आप लोग professional हैं, ब्यूटिशियन हैं, आपका सलून है, आप लोग ब्यूटिशियन का काम सीख रहे हैं, सलून का काम सीख रहे हैं, तो आपको ये सब combs की बेसिक नॉलेज जो है वो जानना ज़रूरी है, क्योंकि जब हम हेयर स्टाइलिंग करते हैं तो हमें डिफरेंट डिफरेंट कोम के बारे में सिखाया जाता है। तो आज आपको मैं इनके नेम्स भी बताऊंगी और इनका फंक्शन भी बताऊंगी। I hope आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद है तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। और आप लोग मुझे instgram पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। डिफरेंट डिफरेंट combs हैं और जो इनके नेम है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी ताकि आपको ईजिली ये जो कॉम हैं इनके नाम याद हो जाएं और इनके फंक्शन भी आपको याद हो जाएं। तो चलिए अब हम एक एक करके इन combs के बारे में जानेंगे। से लगे हैं तो हम उनके बारे में ही जानेंगे। तो ये पहला कॉम है हमारा और इसका नाम जो है वो Metal tale comb है। ये देख लीजिए, इसके पीछे ये एक टेल है जो मेटल की बनी है, उससे उसका नाम Metal tale comb पड़ा है। और ये जो है बालों को पार्टीशन करने में बहुत ज़्यादा काम आती है। जब आप लोग पफ वगैरह बनाते हैं तो इस टेल कॉम का जो है इस्तेमाल करते हैं। ये जो टेल देख रहे हैं आपकी इसकी, इससे बाल जो है वो बिल्कुल सीधे एक लाइन में आपके सेक्शन वाइज हो जाते हैं, तो इसे हम Metal tale comb कहते हैं। दूसरे कॉम की तरफ ये ऐसे आप देख रहे हैं, ऐसे है और इसे हम कहते हैं rat tail comb. Rat tail comb ये भी पार्टिस, ये भी जो है पार्टीशन के काम आता है और इससे भी आप पफ वगैरह बना सकते हैं और नॉर्मली इससे आप सेक्शन कर सकते हैं। हमारा इसे भी rat tail comb ही कहते हैं, पर इस वाले ब्रश में और जो मैंने आपको पहले ब्रश दिखाया था, ये मैं पास से आपको दिखा देती हूँ, इनमें डिफरेंस है। आप देखिए इसके ये जो ब्रशेज़ हैं ये चौड़े हैं और इसके जो ब्रशेज़ हैं वो पास पास हैं। ये इसमें फ़र्क बहुत ज़्यादा है। तो है तो ये दोनों ही rat tail comb, पर ये जो है बालों को सुलझाने के काम आता है। और ये जब आप बाल सुलझा के हेयर स्टाइल बनाते हैं तो ये पास पास है इसके combs. तो ये जो है ये बालों को फिनिशिंग देने के काम आता है। दोनों ही rat tail comb है, पर दोनों के फंक्शंस जो हैं वो बिल्कुल अलग हैं।
तो ये जो टेल कॉम है हमारा, ये जो कॉम है, इसे हम कहते हैं ट्रिपल टेल कॉम, क्योंकि यहाँ देख लीजिए आप, इसमें तीन टेल्स हैं और ये जो है हमारे वो वेव्स जो आजकल चल रहे हैं वो देने के काम आता है। ये भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल कॉम है और आप जब लेयर्स देते हैं बालों में अलग अलग छोटे छोटे सेक्शंस करते हैं तो उसमें ये बहुत ज़्यादा काम आता है ये वाला टेलकॉम। और इस वाले टेल, ये जो इसकी दूसरी साइड है, इससे भी आप बालों में लेयर्स जो हैं वो डाल सकते हैं। जो कॉम्ब है हमारा, इसे आप ऑल पर्पस कॉम्ब कहते हो। किसी के बाद बहुत ज़्यादा टेंगल्ड होते हैं तो वो ये बाल जो है नोट सुलझाने के काम आते हैं, बाल इसे अच्छे से सुलझ जाते हैं। तो इस कॉम्ब का नाम है हमारा ऑल पर्पस कॉम्ब। और इसके बाद जो दांत हैं ये आपके जो इसके ब्रिसल्स हैं ये दूर दूर हैं, तो आप देख सकते हैं इसे। ये वाला जो कॉम्ब देख रहे हैं आप, इसे Barbar comb कहते हैं। ये ज़्यादातर जो लोग कटिंग करते हैं उन लोगों के पास होता है। एक तरफ से ये बाल सुलझाने के काम आता है और एक तरफ से ये बाल जब कटिंग करते हैं तो उसमें ग्रिप बनाने के काम आता है। मैंने पहले भी जैसे बताया, इसे Barbar comb कहते हैं। ये आपको सभी कटिंग जो लोग करते हैं, चाहे वो ब्यूटिशियंस हो चाहे बार्बर हो, उनके पास आपको ज़रूर मिलेगा। हमारा ये वाला कॉम्ब है इसमें सातवें नंबर पर और इसे वन हैंडेड कॉम्ब कहते हैं हम। बालों को सेट करने, कटिंग करने के बाद सेट करने में ये काम आता है और ये भी आपके पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद हमारा ये कॉम्ब आ गया है, आप ये देख सकते हैं ये कॉम्ब है। इसमें ये चार जो मेटल के टेल्स हैं वो निकले हुए हैं। तो इस कॉम्ब का नाम है metal prong tail comb, metal prong tail comb. और ये जो है सेक्शंस बनाने के काम आता है। आजकल बहुत ज़्यादा इन है इसका काम, क्योंकि लोग पफ के ऊपर लेयर्स बनवा रहे हैं, पफ के ऊपर वेव्स बनवा रहे हैं, उसमें ये बहुत ज़्यादा काम आता है और जिन लोगों को इसका यूज़ आता है उनके लिए बहुत ही अच्छा है। चार चार लेयर्स जो हैं वो आप एक बार में निकाल सकते हैं। तो ये कॉम्ब की जानकारी भी आपके पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बाद हमारा ये वाला कॉम्ब आ गया है, ये देख लीजिए, ये और ये दोनों सेम है पर नाम दोनों के अलग है। ये वाला जो कॉम्ब है, ये जिसके बारे में मैं अब बता रही हूँ, इसका नाम है non metal prong tail comb. Non metal, इसमें मेटल था हमारा और इसमें नॉन मेटल है, तो ये दोनों ही प्रोंग कॉम्ब हैं, पर ये ये जो है ये मेटल वाला है और ये नॉन मेटल वाला है। किसी किसी क्लाइंट को जो मेटल वाले से है दिक्कत हो सकती है, बालों में वेव बनाते हुए तो आप इस वाले कॉम का इस्तेमाल जो है इसकी उपेक्षा कर सकते हैं। तो ये दोनों एक ही जैसे कॉम है, पर नाम इनके अलग हैं, काम सेम सेम है, उसमें कोई इशू नहीं है। तो अभी हम इस वाले कॉम की बात कर रहे हैं तो इसका नाम मैं दोबारा से बता देती हूँ आपको, Non Metal prong comb है ये। उसके बाद ये वाला कॉम्ब आ गया हमारा, इसे कहते हैं हम Two tale comb. इसमें टू टेल्स हैं और ये भी सेक्शन करने के काम आता है। देख लीजिए आप, जब आप हेयर स्टाइलिंग करते हैं तो ये कॉम आपके पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसका नाम है Two tale comb और ये भी बालों में लेयर्स के लिए काम आता है। इसे पूरा ये जो कॉम्बो सेट है वो आपको इजीली किसी बड़ी मार्केट में या ऑनलाइन भी मिल जाएगा। आप लोग काम करते हैं तो आप इसको ज़रूर रख सकते हैं। तो इस तरह से ये दस combs थे और मैंने दस के दस का नाम जो है आपको बता दिया और उनके थोड़े बहुत फ़ंक्शंस भी बता दिया है। ये नाम जानना हमारे लिए इसलिए ज़रूरी है कि अगर हम लोग professional हैं और हम लोग काम कर रहे हैं तो क्लाइंट के सामने हमें एग्जैक्ट नेम जो है कॉम का पता होना चाहिए, ताकि जो हमारा क्लाइंट है उसको भी लगे कि ये लोग जो हैं professional हैं, इनकी जानकारी बहुत अच्छी है और इसीलिए कॉम का भी नाम जो है ये ठीक तरीके से ले रहे हैं। तो आप की एज अ professional एबिलिटी बताने के लिए आपको चीज़ों के सही नाम जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कभी-कभी जो है आपको काम तो पता होता है पर नाम पता नहीं होता, इसलिए नाम पता करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। I hope आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.